एक बार फिर से स्वागत है आपका singh auto zone के नए एपिसोड में। दोस्तों, पिछले कई जो मेरी वीडियोस आप देख रहे हो वो ज़्यादातर जो मुझे कमेंट बॉक्स में जो डिमांड्स रहती थी उन्हीं के अनुसार मैं अपडेट को आगे लेकर आता था, उन पर वीडियो बनाता था, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से कोई ज़्यादा अपडेट अभी मार्केट से नहीं आ रहे हैं। तो आज की वीडियो भी उसी एक अपडेट पर है जो मैं ज़्यादातर कमेंट आते थे कि sir made in India electric truck के बारे में बताएं, उस पर क्या प्रोग्रेस हो रही है। तो आज हम बात करेंगे, बिल्कुल ये कंपनी है Gurugram बेस्ड कंपनी है, इसका नाम है IPTL यानी कि infra prime logistic limited, और इस ट्रक का नाम रखा गया है Rhino पचपन छत्तीस डबल फाइव थ्री सिक्स। देखने में कुछ कुछ टाटा की जैसा ही लगता है जो टाटा की बॉडी है, लेकिन इस पर अभी कंफर्मेशन नहीं है कि ये टाटा टाटा का ही ट्रक बॉडी है या किसी और का है, इस पर कंफर्मेशन नहीं है। हम चलते हैं आगे बात करते हैं। अ, अभी तक नॉट ओनली इंडिया, ये दुनिया का भी ऐसा पहला हेवी ड्यूटी ट्रक रहेगा जिसकी पूरी इंटीग्रेशन डेवलपमेंट बिल्कुल इंडिया में ही हुई है। ये एक pure made in India product है और सबसे बड़ी बात है कि रिकॉर्ड टाइम में इस ट्रक को बनाया गया है, आठ महीनों में इसको तैयार किया गया है। और एक जो बड़ा यहाँ इसकी स्पेसिफिकेशन से पहले एक बात और शेयर करता हूँ, जो मुझे यहाँ पर बड़ा डिफरेंस लगा, क्योंकि छोटे लाइट वेट या इलेक्ट्रिकल कार बनाने के मुकाबले यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत रहती है हेवी ड्यूटी अगर आप इलेक्ट्रिकल व्हीकल बनाते हो जैसे ट्रक है, इसके लिए आपको transmission based electrical drive train की रिक्वायरमेंट होती है इन हेवी ड्यूटी व्हीकल्स को बनाने के लिए, जो कि इंडिया में तो बिल्कुल भी इस तरह की कोई चीज़ अवेलेबल नहीं थी। सो, इस कंपनी ने खुद का अपना एक इस तरह के सिमुलेशन टूल्स बनाए हैं और transmission based electric drive train बनाई है। तो सीधी सी बात है कि अब ये ग्लोबली भी एक प्रोडक्ट मैं इसको मानता हूँ मेड इन इंडिया, बट ये ग्लोबली इसकी रीच हो सकती है आने वाले टाइम में, मुझे इस पर पूरा विश्वास है। अब बात चलते हैं स्पेसिफिकेशन पर। दो सौ पैंसठ two sixty five kilowatt hour का lithium iron phosphate battery pack इसमें लगा हुआ और अभी तक भारत का सबसे बड़ा बैटरी पैक है। अकेले इस बैटरी पैक का जो वेट की बात करें वो दो टन है, बिल्कुल 2000 किलो इस पूरे बैटरी पैक का है। अगर मैं इस 265 को कन्वर्ट करता हूँ रफली अगर 200 यूएस डॉलर पर किलोवाट आवर प्राइस चल रहा है मार्केट में, तो 15,000 इंटू 265, 40 लाख का तो दोस्तों बैटरी पैक ही है। तो हम प्राइस की बात भी करेंगे, ओवरऑल क्या प्राइस निकल कर आता है लास्ट में बात करेंगे, लेकिन 40 लाख का तो मेरे हिसाब से यहाँ बैटरी पैक ही निकल कर आ रहा है। आगे बढ़ते हैं। अब इतने बड़े बैटरी पैक पर उसकी आई थिंक उसकी जो आ, क्या कहते हैं जो कूलिंग सिस्टम है बहुत, एक तो ऑयल कूल तो वो रहेगा सारा सिस्टम, उसके लिए वह एक सेकेंडरी सिस्टम भी कंपनी ने खुद तैयार किया है, वो है कि इनबिल्ट एसी सिस्टम इस पूरे बैटरी पैक को तैयार किया है, ताकि बाहर जितनी मर्जी गर्म हो उस बैटरी पैक का टेम्परेचर 35 डिग्री के आसपास ही रहेगा, ताकि उससे ज़्यादातर उसकी परफॉर्मेंस, उसकी लाइफ, उसकी एफिशिएंसी ज़्यादा से ज़्यादा उस बैटरी पैक की बनी रहे। ये एक बहुत बड़ी बात है। रेंज की बात करते हैं तो यहाँ 200 से लेकर 400 किलोमीटर की रेंज है, बहुत फ़र्क है, ऐसा नहीं है अगर ये खाली है फिर तो 400 किलोमीटर की रेंज इसको मिल जाएगी। अगर ये फुली लोडेड है, मतलब यहाँ 60 टन कैपेसिटी है इस ट्रक की, 60 टन अगर फुली लोडेड है तो 200 किलो की आपको रेंज मिलेगी। हाँ, अगर in between range vary weight vary करता है, लोड वेरी करता है, तो उस हिसाब से रेंज का भी फ़र्क आ जाएगा। चार्जिंग पर काफ़ी ध्यान दिया गया है क्योंकि बैटरी पैक बहुत बड़ा है। अब कमर्शियल वही पर्पज़ के लिए ये ट्रक बनाया गया तो बिल्कुल इस पर काफ़ी ध्यान दिया गया। 160 किलोवाट 160 किलोवाट कैपेसिटी का आप इसमें जो चार्जिंग सिस्टम दिया गया जो कि सिर्फ और सिर्फ 90 मिनट में फुल चार्ज कर देता है, बिल्कुल डेढ़ घंटे में फुल चार्ज। मोटर की पावर के बारे में भी हमें कुछ ज़्यादा आइडिया नहीं लेता है, बट आई मुझे श्योर है कि वो भी ठीक ठाक होगी, क्योंकि ये ट्रक लोड के साथ 20 डिग्री तक के स्लोप पर आराम से चढ़ जाता है, जो कि मेरे हिसाब से डीजल ट्रक के लिए भी मुश्किल होता होगा 20 डिग्री चढ़ना फुली लोडेड के साथ। इससे पता लगता है कि मोटर कितनी पावरफुल होगी। आगे बढ़ते हैं। टॉप स्पीड नब्बे, ninety kilometre hour, kilometre per hour के हिसाब से हमें यहाँ मिलती है, जो कि ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है। टू स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है, gear free heavy duty truck, सुनने में काफ़ी अच्छा लगता है वैसे ये। आगे बढ़ते हैं। uh, मैंने इस सेम इस ट्रक पर एक लास्ट ईयर भी अपडेट डाला था, बट उस टाइम मेरे पास कुछ ज़्यादा डिटेल नहीं थी और कोई सेल फिगर भी नहीं था, कुछ प्राइस का भी आइडिया नहीं था, लेकिन अब सब कुछ हमारे पास है। इन ट्रक को कंपनी कंपनी बेशक Gurugram बेस्ड है, लेकिन जिनका प्लांट है वो फरीदाबाद में है और इनके पास आज की डेट में सौ से ज़्यादा ट्रक बनाने का ऑर्डर है। तकरीबन 10-12 ट्रक ऑलरेडी इनके सेल हो चुके हैं, प्लांट से बनकर जा चुके हैं, जो कि मार्केट में लोग उनको इस्तेमाल कर रहे हैं। और ज़्यादातर ये जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन मटेरियल शिफ्टिंग के लिए, जो लोडिंग अनलोडिंग के लिए, उस तरह के पर्पज़ के लिए इसको ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं और कंपनी का कहना है कि इस से हम पूरे साल भर में अगर हम इस ट्रक को रिप्लेस करते हैं डीजल से, इस इलेक्ट्रिकल ट्रक को, तो पूरे साल भर में पचास हज़ार लीटर सेल हो, सेव होता है हमारा। अब सीधा हिसाब लगा लीजिए, पचास हज़ार लीटर इंटू डीजल क्या रेट चल रहा है। ऊपर से जो एयर पोल्यूशन कमी हुआ वो तो है ही है, वो तो सोने पर सुहागा है। और जो पूरी जो ऑपरेशन कॉस्ट है वो कम होकर आप 80 परसेंट तक ऑपरेशन कॉस्ट यहाँ पर कम कर सकते हो। बात करते हैं मेन रनिंग कॉस्ट क्या आती है इस इलेक्ट्रिकल ट्रक की, जो कंपनी कह रही है यहाँ पर, वो कहता है कि आपको 10 किलोमीटर, दस रुपये पर किलोमीटर की रनिंग कॉस्ट आती है, जबकि जो दूसरे डीजल पावर ट्रक है सेम कैपेसिटी के, उन पर तीस किलो, तीस रुपये पर किलोमीटर की रनिंग कॉस्ट आती है। और तकरीबन दो ढाई साल के अगर, अगर कंटिन्यूस ऑपरेशन आपका, तो दो ढाई साल में आपके जो पैसे हैं, जो फ़र्क है, जो नॉर्मल डीजल पावर और इलेक्ट्रिक ट्रक का आगे में चलकर जो प्राइस की बात करेंगे, वो दो ढाई साल में आराम से कवर अप हो जाता है। ये बड़ी बात है दोस्तों। अब आते हैं प्राइस पर, लेकिन उससे पहले आइडिया ले लेते हैं। अदर्स ट्रक कोई ऐसा आई थिंक मार्केट में ऐसा अभी तक नहीं है इतने हैवी इस रेंज का, इस लोडिंग कैपेसिटी का, 60 टन 60 टन। जो टेस्ला का सेमी ट्रक है वो, वो कई साल से सुन रहे हैं, पता नहीं कब आएगा वो, लेकिन उसकी कैपेसिटी कम है, 35 टन उसकी कैपेसिटी और उसका प्राइस भी ज़्यादा है, तकरीबन 2 करोड़ रुपए के आसपास कंपनी कहती है कि इसका तो प्राइस आएगा 35 टन। अगर हम यहाँ बात करें अब हमारे rhino 5536 की, वन थर्ड इसकी कॉस्ट कंपनी बता रही है, यानी कि पैंसठ लाख।
लेकिन <clears throat> अगर हम इसको ऑपरेशन कॉस्ट के हिसाब से कैलकुलेट करें, मींस लोडिंग कैपेसिटी के हिसाब से, क्योंकि tesla semi तो 35 टन का है जबकि हमारा ये भारतीय ट्रक 60 टन कैपेसिटी का, तो ऐसे में अगर ऑपरेशन कॉस्ट की बात करूं तो जो प्राइस है वो वन फोर्थ इसको हम मान सकते हैं। बेशक पैंसठ लाख का ट्रक है, लेकिन ऑपरेशन कॉस्ट के हिसाब से, क्योंकि इस पर तो ज़्यादा लोड आएगा, तो ऐसे में वन फोर्थ आप इसको मानिए, क्योंकि इसकी लोडिंग कैपेसिटी ज़्यादा है, तो उस हिसाब से हम कह सकते हैं कि पचास लाख के आसपास हमें, अगर हम कैलकुलेशन करें, हमें पचास लाख के आसपास पड़ेगा। बेशक हमने देना पैंसठ लाख है, बट ऑपरेशन कॉस्ट का बड़ा फ़र्क है यहाँ पर, इस बात को थोड़ा समझिएगा, ये बड़ी बात है। तो बिल्कुल यहाँ एक बड़ा सा थम्स अप है IPTL यानी कि infra prime logistic कंपनी को, उसकी टीम को, सारी आर एन डी टीम को, कि इतने कम समय में, आठ महीने के रिकॉर्ड टाइम में इन्होंने एक इतना शानदार इलेक्ट्रिक ट्रक बना दिया है। तो आई थिंक ये अभी तक इसमें सभी क्लैरिटी हो गई है, कुछ मिस हो गया तो आप ज़रूर बताइएगा, मैं उसको अलग से कमेंट में ज़रूर बताऊंगा। धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।